किश्मीर वार्दी विच कल अमर्नाथ दे शर्दालुआ ते कुद्रत दा कहर तुट्या अमर्नाथ गुफा दे नेडे बद्दल फटन दे कारण 13 मौता हो गई याने इस कटना दे विच करीब 40 लोक लापतावी 10 से जार ही ने 5 लोकानू बचावी ले आ गया बद्दल फटन कारण हड आया एथे 25 टेंटां दा नुकसान होया लंगरां दा भी नुकसान होया बद्दल कल शाम करीब 45 वजे फटेया ते उससे वेले पर मी बारिश भी हो रही सी मी पैरहा सी बद्दल फटन कारण आये हड दे पाणी ने अब नाथ ताम दे बेस कैंप उते मार की थी एस था ते करीब 25 टेंट लगे होय सी ते लंगर दी सेवा चाल रही सी फ़ाज दे ITBP वलो राहत दे बचाकार जारी ने ते फसे लोकान दी मदद कीती जा रही है केंद्री ग्रह मांतरी अमिद शा ने जमुकश्मीर दे उपराजपाल मनोज सनहा तो कटना मारे जानकारी लई है उनने केंद्री बलाते जमुकश्मीर परश्यासनों हदायत कीती है के हाज से दी मार चाय लोकान बचाउन लई तेजी नाल कारवाई कीती जावे अमिद शा ने कटना ते दुख परगट भी कीता है परदान मांतरी नरेंदर मोदी ने वी सवड़ी कटना ते दुख दा परगटावा कर दया उपराजपाल तो हाज से बारे जानकारी लई अंते जखमियां दे छेती ठीक हों दी दौावी कीती होड़ तक जदो तो अमरनात यात्रा शुरू हुई है एक लक्षर दालुए थे दर्शन कर चुके ने यात्रा कर चुके ने ते कालवी पगवती नगर बेस कैम्प जमू तो 6199 यात्री रवान ना होई सी कल गई यात्रियां विचो 2000 सेंती बाल टाल कैम्प ते एक ताली सो बाई पहल गाम बेस कैम्प गए सन बदल फटन दी इस कहर परी कटना तो बाद जमू कश्मीर परशासन ने हेल्प लाइन चार नंबर जारी कीते ने इस जात्रा दे लई हेल्प लाइन नंबर एंडी आरेफ दा 011-248-222 एक है 011-248-233 कश्मीर डिविजन दे हेल्प लाइन ने 0199-294 श्राइन बोड़ दा हेल्प लाइन है 0199-233-199 लोग इना नबरा ते फोन करके किसे भी तरह दी जानकारी ले सक देने ते वड़ी जानकारी एह है के इस तरास्ती दे मदे नजर पर शासने फिलहाल अमरनाथ यात्रा नों रोक देता है मोड़ यात्रा शुरू होएगी जदो राहतकार जे मुकमल हो जानगे देश्ति राष्ट्रपती नामनाथ को विन नवी मौत ता उत्ते दुख जाहिर कीता है याते देश पर दे लीडराज में तो वहत सारी लोका ने इस कटना ते सोग परक्टाया जमू कश्मीर दी इस वड़ी कटना तो इलावा उत्रा खांड दीविच विकालिक वड़ी कटना वापरी इस कटना दीविच पंजाब दी पांज जणया दी मौत हो गई या कुल नौ जणय इस हाथ से दीविच मारे गए ने पहला पुलिस सदकारिगानों ये लगया सी के सारे दे सारे जड़ी दिविच दास जणय स्वार सी उपंजाब दी रैन वाले सी परबाद विच पता लगया के सिर्फ पंज जणय पंजाब दी रैन वाले सी दास जणय स्वार सन एक लड़की जड़ी ओ हस्पताल दिविच दाखला बाकी सारे नौ दी नौ पाणी दे विच रोड गएने हादसा उतराखन दे रामनगर जिले दे विच वाप्रया है नदी दे तेज वहां कारण एक कार जड़ी पुलतो हे ठांडिग गई आटिगा गड़ी सी जड़ी पुलतो हे ठांडिग गई पुलस ने सबदियां मिर्तक दे हाँ होन तक बरामत कर ले याने इस सारा एक और्केस्ट्रा ग्रुप सी जड़े के उतराखन दे विच कोई प्रोग्राम करनतो बाद पंजाब नू वापस मोड़ रहे सी कटना कल तड़के तड़के पौन एक 6 वजे दे करीव वापरी इससे तरह एक वड़ा हादसा पंजाब दी राज़ता नी चंडिगर दे विच वी वापरया है एक स्कूल दे विच रुख डिगपया नौ सेक्टर दे विच एक विद्यार्थन दी मौत हो गई है हिराकशी ना दी बच्ची नो बचाया नी जा सक्या तड़के सेवाधार स्कूल दी एक सेवाधार स्कूल दी येधर दरज़न तो वड़़धीयार्थी जखमी ने कल पहला किहा जारिया से कि 7 वड़़धी जखमी ने फिर 13 दी गल होई ते असल खबर है कि देड़ दर्जन तो वद्ध विद्यार्थी जखमी ने हास पताल दे वेच दाखल ने अर दास कर देयां सारे बच्चे सारे जखमी ठीक होके करानों पहुंचना चंडिगर परशासन दे वलो मेजिस्ट्रेटी जांच दे हुकम दिते गेने स्टम दे निगराननी वाली जांच कमेटी हाफते दे अंदर रिपोर्ट सौंपे गी ते स्कूल परशासन ने अगले हुकमा तक एस स्कूल नो बंद कर देता है मिर्तक विद्यार्थन दासमी जमात विच पढ़ दी सी एथी सेक्टर तरताली दे विच रेंदी सी अपने परवार विच सब तो छोटी बच्ची सी जानकारी मिलिया के स्कूल दे विच जड़ा रुख डिग्या पिपपल दा रुख सी गा ते टा इस साल पुराणा सी परशासन ने इसनू विरास्ती रुख दा दर्जा दे के स्रख्यत किता होया सी चारां पास्यां तो सी मिंट दे नालिट्टा क्या होया सी दपैर दी छुटी विळे बच्चे जदो खाना खान दे सी ता अक्सर एदे थल्ले खेड दे सी ते जदो टा इसो साल पुराणा रुख जड़ा समेत बच्चेयां ते डिग्या स्कूल च चारे पास सी पाट जड़ा पैगे या चीक चिहाडा माच गया सी उत्राखंड तो एक होर हाधसे दी खबर है जित्थे एक होर पंजाबी नौजवन अपनी जान को आबैठया है जग्राओं दा रैनवाला डॉक्टर परिताज गिल उमर तेतिक साल दी सी उत्राखंड को मन गया सी कारदा संतोलन विगड गया ते हाधसी दाशी कार हो गया लंगे देन ही परिताज ने अपना जरम देन मनाया सी ते उस्ता सस्कार जग्राओं दे पेंड रूमी दे वेच आज कीता जाओगा पिता डॉक्टर सुख देव सिंग गिल सिवलहा सपताल जग्राओं दे विच सर्जन रही ने तेहोंड पेंड रूमी च लोक सी वनुसमर पेता हा सपताल चलाओं देने उद्र जपान दे वेच काल साब का परदान मंतरी शिंजो अबेदा देन देहाडे कतल कर देता गया ट्रेंड स्टेशन दे बाहर साब का परदान मंतरी पाशन दे रही सी पिछों दो गोडियां मार देतीया जपान दे विच वापरी इसकटना ने सब नू हैरान करके रख देता क्योंकि जपान विशव दे सब तो सुरख्यत मुलका दे विचो एक है गन कंट्रोल बारे कानून वी ये थे बहुत सख्त है जपान दे विच दरसल कालू यानिके एतवार नू संस दे उपरले सदन ली वोटा पैणियाने हाला के परदान मंतरी दे कतल तो बाद वोटा में थे समय मताबिक कालनू ही पैण गिया दो साल पहला दोजार वी दे वेची शिंजु आबे ने खुद परदान मंतरी दा अवदा चड़्या सी सेत ठीक ना होन दे आ हवाला दे के उननाने वड़ा अवदा चड़्यता सी गोलियां चलौनली वर्ते की डबल बैरल गन जो इसने खुद तियार केती सी ओवी परामत हो गई है शिंजो आबे दे कतल तो बाद दुनिया पारदे लीडर सद में दिवेचने यूएन देस कतर जनरल एंटेनियो गुटेरिस ने वी इसकी ना उनी हत्या ते दुख परक्टाने के है के आबे नू निशस्तरी करण बारे उना दी वच्चन बदता दिली हमेशा याद कीता जाएगा इरान ने इसनू दैश्ती कारवाई दस्या है ते स्पेन इसनू बुजदिलाना हमला करार दता है अमरीका दे विदेश मंत्री अंटनी बलेंकन ने आबे दे कतल नू परिशान करन वाडा ते बागिन ती लोकां दिलेनी जी काटा दस्या है बरतानवी परदान मंत्री बारिस जानसन ने गोली बारी नुक्रेना योग कारवाई करार दता है दुनिया पारदे लीटरा ने इस कतल ते दुख परकट कीता है पारदे विच्च शिंजु अबेदे कतल तो बाद एक दना दे कौमी शोक दा एलान कीता गया है परदान मंत्री नरेंदर मोधी ने अपनी प्यारे मित्तर दी मौत ते अफसोस जाहिर कारदयां के हागे जपान दे साबका परदान मंत्री ने कुल आलमनू वदिया थामना उंडेले अपनी सारी जंद की लादती ते आज पूरे पारदे विच राष्ट्री शोक रहेगा